नमस्कार, आप सभी का Digit Classes में स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे दसम वर्ग का मैथ एक्सरसाइज 3.4। इस एक्सरसाइज से मैं आप लोगों के लिए हल करूंगा क्वेश्चन नंबर वन का टू। इस इक्वेशन को हम लोग यहाँ Vilopan vidhi से हल करेंगे, elimination method से सॉल्व करेंगे। Vilopan vidhi से जब हम लोग हल करते हैं इक्वेशन को तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले या तो हम लोग x वाले टर्म को बराबर करेंगे या y वाले टर्म को बराबर करेंगे। यहाँ पर हम लोग x वाले टर्म को बराबर करते हैं। इसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, यहाँ x के साथ तीन का गुना है तो तीन से हम लोग समीकरण दो को गुना करेंगे और समीकरण दो में x के साथ दो का गुना है इसलिए दो से समीकरण एक को गुना करेंगे। जब हम लोग दो से समीकरण एक को गुना करेंगे तब क्या आएगा, दो तिया छः एक्स प्लस दो चौके आठ वाई बराबर दो दहे के बीस। यह एक नया समीकरण बन गया थ्री। लेकिन यह कैसे आया इसे भी आप लिख दें। समीकरण एक को हम लोगों ने गुना किया है दो से। अब हम लोग समीकरण दो को तीन से गुना करेंगे। तीन दूना छः एक्स माइनस तीन दूना छः वाई बराबर तीन दूना छः। यह समीकरण बन गया फोर। यह समीकरण कैसे आया इसे भी आप लिख दें। हम लोगों ने समीकरण दो में गुना किया है तीन से, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर देखें सिक्स एक्स प्लस में है और यह भी सिक्स एक्स प्लस में है, तो यह दोनों टर्म कटे। इसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, समीकरण तीन में से समीकरण चार को माइनस करना होगा, घटाना होगा। तो घटाते हैं जब हम लोग तब क्या होता है, जब हम लोग घटाते हैं तब क्या होगा, यहाँ पर देखें सिक्स एक्स का चिन्ह प्लस में है तो इसका उल्टा हो जाएगा माइनस, और ये सिक्स वाई का चिन्ह है माइनस तो इसका चिन्ह बदलकर हो जाएगा प्लस, और यहाँ पर सिक्स का चिन्ह है प्लस तो यह हो जाएगा माइनस। अब देखिए सिक्स एक्स प्लस में और ये सिक्स एक्स माइनस में है, plus minus cancel out. Eight y plus में सिक्स वाई प्लस में, प्लस प्लस क्या होगा प्लस। हम लोग क्या करेंगे, जोड़ेंगे, आठ और छः चौदह वाई बराबर यहाँ क्या होगा, ट्वेंटी जो है प्लस में है और सिक्स माइनस में, तो क्या होगा प्लस माइनस माइनस। हम लोगों को क्या करना होगा, बीस में से छः घटाना होगा, घटाने के बाद क्या आएगा चौदह।
देयरफॉर y बराबर चौदह बटा चौदह, चौदह एकम चौदह, चौदह एकम चौदह। Y का वैल्यू कितना आ गया? वन। अब हम लोग y का वैल्यू समीकरण एक या दो में रखेंगे तो x का वैल्यू निकल जाएगा। अब y का मान समीकरण एक में रखने पर समीकरण एक क्या है? Three x plus four y बराबर दस, three x plus four y बराबर दस। इसमें हम लोगों को y के जगह पर वन पुट करना है। थ्री एक्स प्लस फोर गुना वन बराबर दस। यहाँ पर आप इम्प्लाइज का चिन्ह दे दें। थ्री एक्स प्लस फोर बराबर दस इम्प्लाइज थ्री एक्स बराबर दस। चार को जब हम लोग बराबर के दाहिनी ओर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा? माइनस चार इम्प्लाइज थ्री एक्स बराबर छः। देयरफॉर एक्स बराबर छः बटा तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छः। एक्स का वैल्यू कितना आ गया? दो। अतः एक्स बराबर दो और y बराबर वन। यह आंसर हो गया। रैखिक समीकरण को सॉल्व करने में Vilopan vidhi सबसे सरल विधि है। आप Vilopan vidhi का उपयोग करके समीकरण को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करता हूं। इसे भी आप लोग ध्यान से देखें और समझें। इस समीकरण को हम लोग सबसे पहले व्यवस्थित कर लेंगे इस प्रकार three x minus five y और माइनस फोर को राइट साइड ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा? प्लस फोर। यह समीकरण एक हो गया। और समीकरण दो को आप इस तरीका से व्यवस्थित कर लें, नाइन एक्स टू वाई को बराबर के लेफ्ट साइड लेते आए, माइनस टू वाई बराबर सेवन। यह इक्वेशन टू हो गया। इस समीकरण में हम लोग y वाले टर्म को बराबर करेंगे। Y वाले टर्म को बराबर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ देखें समीकरण एक में y के साथ फाइव का गुना है तो हम लोग फाइव से समीकरण दो को गुना करेंगे, लेकिन समीकरण दो में y के साथ दो का गुना है इसलिए दो से हम लोग समीकरण एक को गुना करेंगे। यदि हम लोग ऐसा करते हैं तो y वाला टर्म बराबर हो जाता है।
तो हम लोग y वाले टर्म को बराबर करते हैं। समीकरण एक को दो से गुना करना है, दो तिया छः एक्स माइनस दो पचे दस वाई बराबर दो चौके आठ। यह समीकरण तीन हो गया। लेकिन यह आया कैसे? तो समीकरण एक में हम लोगों ने दो से गुना किया है। अब हम लोग क्या करेंगे, समीकरण दो में पाँच से गुना करेंगे। पाँच नवा पैंतालीस एक्स माइनस पाँच दूना दस वाई और पाँच सत्ते पैंतीस। यह समीकरण बन गया फोर। लेकिन यह आया कैसे? तो यहाँ लिखना होगा आपको समीकरण दो में हम लोगों ने कितना से गुना किया है, पाँच से। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर देखें समीकरण तीन में टेन वाई का चिन्ह माइनस में है और समीकरण चार में भी टेन वाई का चिन्ह माइनस में है। तो ये दोनों कटेगा कैसे? यहाँ दोनों का चिन्ह सेम है और जब हम लोग किसी टर्म को बराबर कर लेते हैं और अगर दोनों टर्म का चिन्ह बराबर हो तो हम लोगों को क्या करना होगा, समीकरण को घटाना होगा। अर्थात यहाँ पर समीकरण तीन में से चार को माइनस करेंगे, ठीक है। और जब हम लोग तीन में से समीकरण चार को माइनस करेंगे तब क्या होगा, यहाँ देख लें फोर्टी फाइव एक्स प्लस में है, यह हो जाएगा माइनस, यह हो जाएगा प्लस और यह हो जाएगा माइनस। अब देखिए टेन वाई माइनस में और यह टेन वाई प्लस में, माइनस और प्लस कट गया। अब यहाँ हम लोग क्या करेंगे, सिक्स एक्स का चिन्ह है प्लस और फोर्टी फाइव एक्स का चिन्ह है माइनस, तो प्लस माइनस माइनस, अर्थात हमें घटाना है। जब हम लोग घटाएंगे तो कितना आएगा, थर्टी नाइन एक्स और सिक्स से बड़ा है फोर्टी फाइव, इसका चिन्ह है माइनस, इसलिए आपको चिन्ह देना होगा माइनस। समीकरण का जब आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो बहुत छोटे छोटे चीज़ पर ध्यान देंगे, प्लस का चिन्ह, माइनस का चिन्ह, कहाँ प्लस का चिन्ह होना चाहिए, कहाँ माइनस का चिन्ह होना चाहिए। यदि आप एक जगह भी मिस्टेक कर देते हैं तब आपका पूरा मैथ गलत हो जाएगा। इसलिए बहुत ही सावधानी से आप लोग कैलकुलेशन करेंगे। यह क्या होगा, एट प्लस में है और थर्टी फाइव माइनस में, प्लस माइनस माइनस, माइनस करना होगा। यहाँ कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन और एट से बड़ा है थर्टी फाइव, इसका चिन्ह माइनस है, इसलिए चिन्ह माइनस होगा।
अब यहाँ पर देखिए बराबर के बाईं ओर भी माइनस है और बराबर के दाहिनी ओर भी माइनस है, हम दोनों माइनस को कैंसिल कर सकते हैं। इम्प्लाइज थर्टी नाइन एक्स बराबर ट्वेंटी सेवन, इम्प्लाइज एक्स बराबर ट्वेंटी सेवन बटा थर्टी नाइन। अब इसे काटना है, तीन से तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन से तीन नवा सत्ताईस, कितना आ गया नाइन बटा थर्टीन। एक्स का वैल्यू हो गया इस प्रकार नाइन बटा थर्टीन। अब हम लोग y का वैल्यू निकालेंगे। X का मान समीकरण, दोनों समीकरण में छोटा कौन है, ऐसा करते हैं हम लोग समीकरण एक में x का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक क्या है थ्री और x, x के जगह पर आपको बैठाना होगा नाइन बाई थर्टीन। इसके बाद है माइनस फाइव वाई बराबर फोर, नौ तिया सत्ताईस by thirteen minus five y is equal to four, implies twenty seven by thirteen. Four को हम लोग लेफ्ट साइड लेते आते हैं माइनस, और फाइव वाई को राइट साइड, तो माइनस उल्टा प्लस फाइव वाई। इसके बाद आप लोग जानते हैं भिन्न का जोड़ घटाव करना, इसे सॉल्व कर लेना है। थर्टीन वन का एलसीएम थर्टीन, यहाँ ट्वेंटी सेवन माइनस यहाँ होगा fifty two five y, plus minus क्या होगा माइनस, हमें घटाना होगा। यहाँ कितना होगा ट्वेंटी फाइव, लेकिन माइनस में thirteen is equal to five y. अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन करना होगा। फाइव वाई को थर्टीन से, फाइव वाई गुना थर्टीन बराबर minus twenty five, therefore y बराबर माइनस ट्वेंटी फाइव बटा फाइव गुना थर्टीन। वाई के साथ जो संख्या रहता है वह नीचे आता है, पाँच कम पाँच, पाँच पच्चीस पच्चीस is equal to minus five बटा थर्टीन। इस प्रकार अतः x बराबर नौ बटा तेरह और y बराबर माइनस पाँच बटा तेरह। यह आपका आंसर हो गया। इस प्रकार यह भी क्वेश्चन बन गया। अब मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर फोर। यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है, मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करता हूँ क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ देखें, यह इक्वेशन बटा में दिया हुआ है। आप इस इक्वेशन को बहुत आसानी से सॉल्व करें। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसे समीकरण के रूप में लाना होगा। कैसे हम लोग समीकरण के रूप में लाएंगे? X बटा टू प्लस टू वाई बटा थ्री बराबर माइनस वन। यहाँ पर आप ऐसा करें, एलसीएम ले लें, छः थ्री एक्स प्लस तीन दूना छः, दो दूना चार वाई बराबर माइनस वन। इम्प्लाइज यहाँ पर जब आप क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन करेंगे तो three x plus four y बराबर माइनस सिक्स होगा। यह इक्वेशन वन हो गया। इसके बाद हम लोग इसको समीकरण के फॉर्मेट में लाएंगे। अब x माइनस वाई बटा तीन बराबर तीन इम्प्लाइज यहाँ क्या होगा, एक से डिवाइड करना है तीन को तीन बार में, तीन को एक से गुना करेंगे, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर थ्री। अब क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन करना है, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर तीन तिया नौ। यह समीकरण दो हो गया। अब देखें हम लोग किस टर्म को काटना चाहते हैं। समीकरण एक में थ्री एक्स, समीकरण दो में भी थ्री एक्स है, ऑटोमेटिक एक्स वाला टर्म बराबर है, तो हम लोग इस एक्स वाले टर्म को कैसे काटेंगे? तो यहाँ देखिए थ्री एक्स प्लस में, यह भी थ्री एक्स प्लस में, तो करना क्या होगा, समीकरण एक में से समीकरण दो को माइनस करना होगा। अब समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर। समीकरण एक क्या है? Three x plus four y बराबर माइनस सिक्स। समीकरण टू क्या है? थ्री एक्स माइनस वाई बराबर नाइन। अब हम लोग क्या करना है, इस समीकरण में से इसको माइनस करना है। जब हम लोग माइनस करते हैं तब क्या करते हैं, यहाँ देखिए नीचे वाले समीकरण का चिन्ह क्या है, प्लस में, तो इसे करना होगा माइनस, यहाँ माइनस है तो इसे करना होगा प्लस और इसे माइनस। अब थ्री एक्स प्लस और थ्री एक्स माइनस कट गया, प्लस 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 होगा, फोर और वन कितना हो गया, फाइव वाई बराबर माइनस माइनस प्लस नौ छः पंद्रह, लेकिन चिन्ह माइनस का होगा क्योंकि दोनों का चिन्ह माइनस में है। Therefore y is equal to minus fifteen बटा फाइव, पाँच कम पाँच, पाँच दिया पंद्रह, माइनस तीन। अब y का मान समीकरण एक में या समीकरण दो में रखें। अब y का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो क्या है, three x minus y, y की जगह पर कितना बैठाना होगा, माइनस थ्री, बराबर के बाद nine, implies three x minus minus plus three बराबर नाइन। अब क्या करना होगा, इम्प्लाइज थ्री एक्स बराबर, बराबर के बाद है नाइन, और इस थ्री को राइट साइड ले जाना है, minus three implies three x बराबर सिक्स, देयरफॉर एक्स बराबर सिक्स बाई थ्री, तीन एकम तीन, तीन दूना छः बराबर टू, अतः एक्स बराबर टू तथा y बराबर हम लोग क्या लाए हैं, y बराबर माइनस तीन। यह आपका आंसर हो गया। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को आज का मैथ बहुत पसंद आया होगा। मैंने समीकरण को बहुत ही सरल तरीके से आप लोगों के लिए सॉल्व करने का प्रयास किया है, इसलिए आप लोग इस मैथ को अपने दोस्तों के पास अवश्य शेयर करें ताकि वे भी इस वीडियो को देखकर फ़ायदा उठा सके। थैंक्स. जय हिंद, जय झारखंड।